सीनल गुम्री किसी के प्यार में इस समय विराट जिंदगी और मौत से लड़ा है जी हाँ विराट की हालत काफी खराब है पूरे घर वाले बहुत परिशान है आप देख रहे हैं विराट हॉस्पिटल में कितनी पट्टिया लगी है किस तरह बहुश है उसे किसी भी चीज का होश नहीं और पूरा परिवार यहां पहुँच चुका है विराट की मा की हालत तो देखी नहीं जा रही है और उससे भी जादख परिशान है हमारी साई इस समय इन सारी चीजों के लिए खुद को जिम्मेदार मानती है उसे लगता है कि विराट सरफे शक नहीं किया होता तो आज यह सब कुछ दिन नहीं देखना पड़ता आप देखेंगे होस्पिटल में डॉक्टर बोलते हैं कि विराट की हालत बहुत नाजूख है और तु इस समय इन्जेक्शन डूड के लाते आने वले पिसूर में आप देखेंगे कि वह इंजेक्शन विराट को ऑपरेशन होगा वह इंजेक्शन लगेगा और यह उपरेशन सक्सेस्फुल होगा फाइनली एक बार जो पूरा परिवार सई पर ब्लेम कर रहा है को भले ही सब ब अपने विराट को अपने पती को बचाना चाहती है उसे समझ में आ गया है कि सब कुछ मिसंडेस्टेंडिंग थी विराट कभी गलत था ही नहीं आने मेले पिसूर में एक बड़ा ट्विस्ट है कि पाकी यहां आपको डालॉग बोलती नजर आएगी कि मैं बस चाहती हूं भगवान जल्दी से विराट ठीक हो जाए और समराट फिर कहीं चला जाए यह सुनके थोड़ा आपको आश्यर लगेगा असल में पाकी चाहती है कि सही तो अब जिंदीगी से चली गई है क्योंकि सही और विराट का डिवोस हो चुका है ऐसे में समराट कहीं चला जाएगा जिसमें उसको वो इंजेक्शन भी लगेगा और विराट पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएगा अब देखना यह है कि क्या इसके बाद हमारे विराट और साही एक होते हैं क्या होता है शो में आगे यह सारे टोसे सारे अपडेश जाने के लिए हमारे चलों सब्सक्राइब कर क्या है